भाई एक बात तो मैंने देखी है, इंडिया के लोग जो हैं वो पुलिस और प्रशासन से इतना डरते हैं, इतना डरते हैं कि अगर वो लोग देख लेना पुलिस प्रशासन को तो भाग खड़े होते हैं। और ये समझ नहीं आता, ना ही उन्होंने कोई क्राइम किया है, ना, ना ही उन्होंने कोई गलती किया है, फिर भी वो डरते हैं। अब इसके पीछे तो बहुत सारे कारण हैं, पर जो प्रमुख कारण है वो ये है लैक ऑफ इंफॉर्मेशन होना। अब लोगों को कानून के बारे में, प्रशासन के बारे में कोई जानकारी होती नहीं है, वे लोग कुछ जानते हैं नहीं। अब जानकारी नहीं रहने के कारण उन्हें डर लगता है कि कहीं पुलिस कोई किसी केस में ना फंसा दे, कुछ कर ना दे, कहीं मैं फंस ना जाऊं। अब ये जो है मेंटलिटी बैठ चुका ना इंडिया के लो-, के लोगों के अंदर, ये सबसे ख़राब चीज़ है। और इस वीडियो में एक ऐसे ही एक कानून जिसका नाम है capital punishment, इस capital punishment के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि आखिरकार होता क्या है, कब दिया जाता है, किन किन लोगों को दिया जाता है, किन किन लोगों को नहीं दिया जाता है। इन सभी टॉपिक को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो बने रहे हमारे साथ। और अभी तक आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस कर लें, ताकि इसी प्रकार की सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे ऑन टाइम। देखिए, capital punishment जो है कानूनी टर्म है जो कि कानून के लैंग्वेज में यूज किया जाता है। अगर इसे हम लोग ठेठ भाषा में समझें ना तो मृत्युदंड, death penalty. अगर कोई व्यक्ति भारत के अंदर बहुत ही ज़्यादा गंभीर क्राइम करता है तो उस व्यक्ति को मृत्युदंड दिया जाता है, या फिर ये भी बोल सकते हैं कि capital punishment दिया जाता है। देखिए, अब अगर भारत के अंदर किसी व्यक्ति को capital punishment दिया जाता है या फिर बोल सकते हैं कि मृत्युदंड दिया जाता है, तो इसको देने के भी दो तरीके हैं। पहला तो फांसी देकर और दूसरा गोली मारकर। फांसी देकर तो आप लोग सभी ने सुना होगा, दूसरा गोली मारकर तो आप लोग जल्दी सुनते नहीं होंगे, क्योंकि अमूमन जो है फांसी देकर ही capital punishment दिया जाता है। और आपको ये पता होना चाहिए कि आज़ाद भारत के इतिहास में नाथूराम गोडसे जो थे वो पहले व्यक्ति थे जिनको कि फांसी देकर capital punishment दिया गया था। इसके अलावा आर्मी एक्ट 1950 के अंतर्गत कोई व्यक्ति अगर बहुत गंभीर क्राइम करता है तो उसे फांसी देने के बजाय गोली मार के भी मृत्युदंड दिया जा सकता है, या फिर बोल सकते हैं कि capital punishment दिया जा सकता है। अब आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा कि कौन-कौन से ऐसे क्राइम हैं जिसमें कि किसी भी व्यक्ति को capital punishment या फिर death penalty दिया जाता है। तो सबसे पहला क्राइम है मर्डर। अगर आप किसी व्यक्ति का मर्डर कर देते हैं तो आईपीसी सेक्शन 302 के अंतर्गत आपको death penalty या फिर capital punishment दिया जाता है। इसके अलावा अगर आपको एक ऐसा जुर्म करते हैं जिसमें कि किसी व्यक्ति की मौत हो जाती है, तब उस कंडीशन में भी आपको death penalty दी जा सकती है। सपोज that कि मैं मोहल्ले में लड़ रहा था किसी लड़के के साथ और गलती से मैं उसकी मृत्यु हो गई, मेरे हाथों गलती से वो मर गया, अब इस कंडीशन में भी मुझे death penalty दी जा सकती है। इसके अलावा आतंकवाद से रिलेटेड एक्टिविटीज़, रेप से रिलेटेड एक्टिविटीज़, अगर आप कोई आतंकवादी संगठन से जुड़े हुए आतंकवाद फैला रहे हैं इंडिया के अंदर, तब भी आपको death penalty दिया जा सकता है। या फिर किसी रेप एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं तब भी आपको capital punishment दिया जा सकता है। या फिर अगर आप किसी व्यक्ति का किडनैपिंग भी यहाँ तक करते हैं ना, बशर्ते उस किडनैपिंग में जिस व्यक्ति का आपने किडनैपिंग किया एनी हाउ किसी तरीके से वो व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, तब उस कंडीशन में भी आपको capital punishment यानी death penalty दिया जा सकता है।
इसके अलावा ड्रग ट्रैफिकिंग में भी आपको capital punishment मिल सकता है। अगर आप किसी भी प्रकार के नशीले पदार्थ को बेच रहे हैं और उस नशीले पदार्थ को बेचने के कारण या कंज्यूम करने के कारण किसी व्यक्ति की मौत हो जाती है, तब उस कंडीशन में भी उस बेचने वाले व्यक्ति को death penalty या फिर बोल सकते हैं capital punishment दिया जा सकता है। और कुछ ऐसे कंडीशंस हैं इंडिया के अंदर, कुछ ऐसे सिनारियो हैं जिसमें कि अगर कोई भी व्यक्ति इन सभी क्राइम्स को एग्जीक्यूट भी कर दे तब उसे death penalty या फिर capital punishment नहीं दिया जाता है। अब सवाल उठता है कौन से ऐसे कंडीशंस हैं भाई? तो अगर जो व्यक्ति जिसने ये सब क्राइम किया है, मर्डर, रेप, टेररिज्म एक्टिविटीज़, कोई भी काम किया हो और उस काम को करने के समय 18 साल से नीचे है यानी माइनर हो, तब उस कंडीशन में उस माइनर व्यक्ति को capital punishment नहीं दिया जाता है। इसके अलावा अगर कोई महिला जो कि प्रेग्नेंट है उसने इन सभी एक्टिविटीज़ को किया है, इन सभी क्राइम्स को किया है, तब उस कंडीशन में भी उसे capital punishment नहीं दिया जाता है। इसके अलावा वैसे व्यक्ति जिनका दिमागी संतुलन ठीक ना हो, हल्का पागल हो, उस कंडीशन में अगर वो कोई क्राइम करता है तब उस कंडीशन में भी उसे capital punishment नहीं दिया जाता है। उम्मीद है कि आपको capital punishment से जुड़ी अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और हाँ, एक काम आप यहाँ पे ये कीजिए कि आप हमें कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि कौन-कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जिनको कि हाल ही में capital punishment यानी death penalty दी गई है और कौन से क्राइम के लिए दी गई है।
और हाँ, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल के मेंबरशिप को ज्वाइन जरूर करें, जहां कि आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलने वाली है, जैसे कि perks, custom emojis, member shout out, channel promotion और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो कि आपको हमारे चैनल के मेंबरशिप में मिलने वाली है। Then do join our channel membership.
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और हेल्पफुल लगा तो वीडियो को जाने से पहले लाइक ज़रूर कर दें और हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि आपका हर एक लाइक और हर एक शेयर हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अभी तक आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस कर लें, ताकि इसी प्रकार की सारी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे ऑन टाइम। धन्यवाद।